अब हमने पिछले कुछ वीडियो उसके अंदर बात की थी कि जो भी इंफ्लेमेशन का प्रोसेस है तो उसको स्टार्ट करने के लिए उसके अंदर मीडियेटर्स चाहिए कुछ मेडियेटर्स जो है हो हमारे पास इनिशेयट और Regulate करेंगे इंफलेमेटरी रियffic factors को की सब्सक्राइब होती हैं और क Orchestrator ऑध उसके नहीं होता हूं तो ॥ कुछ यह ने Assist support on security के लीजए एकुछ आइटर्सों और प्रोस्था जियुक्राइंस यह गाड़ा साइटो काइंज होते हैं कीमो काइंज हो गहरा और हमारे पास वह प्रोडक्स जो कंप्लीमेंट सिस्टम को अक्टिवेट करते हैं प्रिंसिपल मीडियेटर्स की अगर हम समरी की बात करें तो समरी जो है यह एक टेबल वैसे डीटेल में हर एक का लगा लगा दिया हुआ है यह काम क्या कराता है हमने कहा था कि वेजोडालेशन होनी है जो हमारे पास अक्यूट इंफ्लमेशन उसका सबसे पहला सब क्या है वेजोडालेशन इंक्रीज वैस्कुलर पर्मियाबिलिटी और एंडोथीलियम की अक्टिवेशन इन तीन कामों के लिए हमारे पास हिस्टा बारिंस और स्लीक्रों कि यह ए्ट दोन जा नियुस थेड़ादे पेल folds arguing or मेंक्रोथेटिस और ड्रीराल से र्लीज़ की वर सफेल्थीक देट बारिश से रेलीज होते हैं, same as प्रॉस्टा ग्लांडेंज और यह हमार पास वैसल की पर्मियमिलİटी को बढ़ाते हैं, केमो टैकसिस कराते हैं और लियुकज़गेई आद ही और एक्टिवेशन कराते हerson कराते हैं इसके पास ह्मार पास साइटोकाइन, cytokine के अंदर interleukins हैं और tumor necrosis vector, tumor necrosis vector, interleukin 1 और interleukin 6 यह हमारे पास macrophages से produce होते हैं, endothelial cell और mast cell से produce होते हैं यह हमारे पास endothelium की activation कराते हैं local में और systemic के अंदर मतलब system wise क्या गराते हैं एक तो fever, दूसरा metabolic abnormalities, तीसरा hypotension, shock cause कराते हैं chemokines क्या करते हैं, chemokines नहीं है, उनका source है leukocyde यानि के WBCs और activated macrophages as such इसको सिर्फ रटाई मारना और कुछ नहीं करना platelet chemokines जो हैं, chemotaxis कराते हैं, chemotaxis हमने पढ़ा था जब उस process के अंदर platelet activating factor जो हैं, leukocyde और mast cell से release होते हैं, यह हमाँ पास vasodilation, vessel की पर में बढ़ाते हैं, leukocyde को adhere कराते हैं, chemotaxis, degranulation और oxidative burst यानि के सारे process में, पहले blood vessels को dilate किया, फिर उसके बद लुकोसाइड को adhere कराया, फिर उसके बद chemotaxis के अंदर भी रोल है इनका, और फिर उसके बाद हमाँ पास जो killing के mechanism थे, oxidative burst वगरा उसके अंदर भी हमाँ पास platelet activating factor जो है वो काम करता है, इसके बद प्लाजमा के अंदर होता है, और प्रडियूस होता है, यह प्रोटीन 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 होती है लिवर से और यह हमाँ पास क्या कराती है, लुकोसाइड की प्रडियूस होती है, इनका काम क्या है, वैस्कुलर प्रोटी को इंक्रीज करती है और स्मूथ मसल की कांट्रेक्शन कराती है इसके लब आप वेज़ो डायलेशन और पेन के अंदर काम करती है, यह इनके में फंक्शन थे, अगर रट्टा मारना है, किसी ने अच्छे वाल और एक्टिवेट हो रहे हैं, यह मेजर सेल टाइप जो के मीडियेटर प्रड्यूस कर रहे हैं, उनके अंदर टिश्यू मेक्रोफेज इस, टेंडरेटिक सेल और मास सेल हैं, इनके इलावा कौन-कौन से हैं, प्लेटलेट, नूट्रोफिल, एंडोथिलियल सेल और अपिथ यह हमारे पास कुछ सेल हैं, जो मीडियेटर प्र duyus कर रहे हैं, सेल ड़ागमेडर कोन-कौन से है रहे हैं, अमाइंज हैं, डिनोवोस, थि संसाइट, और मिडंध लूगो ट्राइन, साय्टोत होती हैं, इनके लावां हमारे पास प्लास्मा-ड्राइव्ड सेल और यूजिलि एक्टिवेयट होती है बाया पोड़क स्टिमेट करेंगे like microbial products या प्रडक्शन के लिए stimulus के तौर पर act करेंगे most mediator जो हैं वो short lived होते है और हमारे पास quickly decay करते हैं और inactivated हो जाते हैं by the enzyme and once the mediator can stimulate the release of other mediator एक मेडियाटर की ठीकार के सिर्फया अधे निजवीलेस लिफार आपने अधे पहले प्रयों 1T करवाता है अब बात करते हैं अपने पहले वेजो लेशी स क्टे कर डाक कि लेखा एध राएयरा एक फि스तेमीन अधेय के लंग पर दॉसरे सिरॉटमी इसके अंदर दो major vasoactive amine है और इनके action जो हैं वो हमाई पास blood vessels के ओपर होते हैं vasoactive का मतलब vaso का मतलब blood vessel active का मतलब सिरफ blood vessel के साथ के activate होते हैं histamine और serotonin अब यह हमाई पास करते क्या यह दोनों store होते हैं pre-found molecule के तौर पे यह हमाई पास release होते है as first mediator during the inflammation और यह हमाई पास mass cell से release होते हैं richer source of histamine क्या है mass cell इसके लाब हमाई पास blood basophil or platelets भी जो हैं वहां पर भी histamine produce होती है यह mass cell की mass cell जाए वह granule release करता है और granules जो हैं वह release होते हैं by the regranulation और इस से हमाई पास physical injury, trauma, cold, heat यह सारी उसकी causes हैं in response degranulation क्यों हो और यह mass cell की injury, trauma, cold, heat, unknown mechanism कोई unknown organism आगया body के इंदर इसके लाबा antibodies bind कर जाए mass cell से तब release होते हैं जैसे के allergic reactions में होगा called as anaphylatoxin, c3a, c5a, striblator इसके लाबा हमाई पास antibodies और complement product जो हैं वो specific receptors के साथ bind कर जाएंग और trigger कर जाएंग हमारे पास binding of antibodies to the mast cell allergic reaction के अंदर और तीसरी चीज़ निउरो पेप्टाइड और डिफरें इस्तामीन को रिलीस करवाते हैं इस्तामीन जै वो dilation of arterioles cause कराता है वेजो dilation और इसके लाब permeability of venules को बढ़ाता है यानि के माई पास जो blood vessel के reaction है उनके इस्तामीन का रोल है यह हमने पीछे भी देखा था अपने start इसके हिस्तामीन के होते हैं different receptors यहां पे जो काम करते हैं हिस्तामीन 1 receptor होते हैं अब हम अगर इसके clinical picture देखें क्लिनिकल यूज देखें तो हम जब inflammation को prevent करेंगे तो हम इस्तामीन को block करेंगे कि हिस्तामीन मेंली पहला-पहला mediator है तो anti-histamine यानि के इस receptor को हम block करेंगे H1 receptor को anti-histamine drug जो हैं जो के allergies के अंदर यूज होंगी वे H1 receptor के antagonist होंगी और यह हमारे पास histamine क्या काम करते हैं दूसरा एक तो होगे vasodilation और increased capillary permeability और यह दूसरा काम करती है contraction of smooth muscle जिसके वदे से हमारे पास bronchial spasm हो सकता है इसके बाद है serotonin, serotonin का दूसरा में 5-hydroxy tryptamine यह भी vaso active mediator है जो के platelets के अंदर present होता है और neuro endocrine cell और GIT वगारा के अंदर यह vasoconstrictor है histamine vasodilator है और serotonin vasoconstrictor पर इसका यह है कि यह humans के अंदर find नहीं होता मेली muscle के अंदर rodents में present होता है अब हम बात करते है प्रोस्टाग्लेंडिन नहीं phospholipid arachidonic acid metabolites के arachidonic acid जो है फॉस्टाइपेज के action के वेज़ा से हमारे पास बन रहा है 20-carbon compound होता है इसके हमारे पास दो पात्वे चलते हैं एक cyclo-oxygenase pathway और लिप-oxygenase pathway जो चीजमें पर्डियूस होते हैं उनका नाम है prostacycline और prostaglandin और thromboxyn इन फीनों के मेन function क्या होते हैं कि हमारे पास prostacyclin फ्लेइलेशन कराता है platelet के aggregation को inhibit करता है जबके इसके exactly opposite काम करता है thromboxyn Tx-A2 फ्ले इस के पर पसक्रेशन कराता है और platelet को aggregate कराता है यह दोनों आपसके opposite action हो गए प्रॉस्टर साइ्टिंग क्या करा रहा है वेजो डायलेशन और प्लेटलेट की इंहिमिशन और हमारे पास प्लेटलेट को अग्रिगेट कर रहा है और वेजो कंस्ट्रिक्शन का रहा है थ्रॉम बॉक्सिन इसके बाद हमारे पास है प्रॉस्ट सेंस्टिविटी के अंदर रिलीज होता है इन सब में फरत क्या है कि इन सब के अंदर डिफरेंट पॉजिशन पर प्रेजेंट होता है इस पाथवे को ब्लॉक किया जाता है थ्रू डिकलोफेन आइबरुफिन एस्परीन और इंडोमेथसीन इनके जरिए और यह हमां बस क् इसके बाद हमाँ पास है सेकेंड पाथवे जिसके नाम में लिप ऑक्सीजिनेस पाथवे के अंदर हमाँ पास है एच पीट हैड्रॉक्सी परोक्साइड एकोसर टैटराइनोक एसिड हैच पीट और हीट हीट एच एच बनते हैं है जो हमारे पास हीड है हमाँपास लूटराइन-एफॉर के अंदर कर विकिक हो सकता है और सी फिर एक एक तर्तीब से खरी यह थीफ़वा Bowl इसकेंड एभाद हो 및 ऐस्के और को इंक्रीज carrier कहते हैं यानिके एस्मा करवाते हैं और वेस्ट सेल्स की पर्मियाबिलेटी को इंक्रीज करते हैं इसके लावा किमोटेक्सिस के इंदर इनका रोल है जो हमारे पास लिूकोट्राइन A4 से B4 बना हैं ये हमा पास दूस्री जगह से भी ये ची टी बना था इससे भी बनता है लिूकोट्राइन A4 जो के कीमोटेक्सिस के इंदर रोल प्ले करता है लिूकोट्राइन A4 और B4 के नदर convert होगा और यह हमारपस बाहिद है जो के inhibit कराएगा inflammation को लिपोक्सीजन A2 इन्हिबिट कराएगा inflammation वेजो डालेशन कौन करा रहा था प्रोस्टा PGE2-Prostaglandin-E1,E2, D2. Prostacyclin & staglandin वह वह वेजो-dylation और वेजो-constriction, thromboxyms, leukotrients C4-E4-D4 यह करा रहे हैं अहां पर वेजो-constriction. वेसल की permeability convert रहा है, leukotrients C4-D4-E4 इसके बाद Chemotax और Leukocyte Adhesion के अंदर किसका रोल है? Leukotrine B4 का Smooth muscle की contraction कौन करा रहा है? Prostaglandin C4, D4 और E4 अबस Pharmacological Inhibition कैसे Prostaglandin और Leukotrine की है? एक तो हमने COX की inhibition देख ली तुरू Esprin और Diclofen, Ibrofen और Indomethacin ये सारी जो है COX 1 और COX 2 को inhibit कर रही है मेंली COX 2 को, COX 2 जो है वो more potent है 200 से 300 ताइम्स देन COX 1, specifically COX 2 के inhibitors, selective inhibitors जो है वो increase करते हैं cardiovascular diseases और cerebrovascular diseases का रिस्क जो है वो बढ़ा देते हैं क्योंकि वो Prostaglandin I2 यानि के Prostaglandin की जो है production बढ़ा देते हैं, Prostaglandin क्या करते हैं हमाँ पर वेजो डालेशन और platelet aggregation को inhibit करते हैं जिसके वाज़ा से मारे पास प्रिवेंट करेंगे thrombosis को, while living index COX 1 mediated products और thromboxin A2 जो है वो बनते रहेंगे वो बनते रहेंगे तो मारे पास thrombosis होगी क्योंकि वो हमारे पास वेजो कंस्रिक्शन और platelet aggregation करा रहे हैं और ये ड्रक सिर्फ उन पेशेंट्स के अंदर इन के अंदर cardiovascular diseases का रिस्क ना हो दुबारा से COX 1 और COX 2 की अगर हम बात करें तो selective अगर हम COX 2 का inhibitor देंगे न तो वो हमारे पास प्रोश्टा साइक्लिन की जो formation इसको तो इंक्रिस कर देंगा तो ग्रोश्चलेण वाले को जो हैवो को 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 ज़जिक्रें करता है तो वो प्रोश्टाग्लंडिन वाले को जब इनक्रीस कर curriculum की इनक्रीस हो जाएगी अधर कंस्रिक्छन और platelet aggregation रहे फोजिज प्रcas Leg नहीं होते हैं तो इनके लिए हमने एक new pathway develop किया जिसका नाम है Ziluton जिलूटन जो है वो treatment of asthma के लिए यूज होती है इसके लिए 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 कोटिकोस्टिरोइड कोटिकोस्टिरोइड जो है वो anti-inflammatory agent है जो के cox-2-phospholipase A2 और pro-inflammatory cytokinin interleukin-1 और TNF और और intracellular nitric oxide synthase इन सब को जो है वो encode कर रहा होता है कोटिकोस्टिरोइड उस genes को खराब कर देती है उन जीन की transcription को कम कर देती है Leukotrine receptors antagonist Leukotrine receptor के antagonist हम यूज करते हैं Like Montelukast in the treatment of asthma Asthma के treatment के लिए हम यहां पर यूज करते हैं Montelukast और Zillotrine